2024 में अगर आप अपने लिए एक ऐसा air conditioner परचेस करना चाहते हैं जो कि सभी टाइप के वेदर के लिए बिल्कुल परफेक्ट हो, जैसे कि गर्मियों के दिनों में आपको कूलिंग प्रोवाइड करे, बारिश यानी कि मानसून के मौसम में चिपचिपे माहौल यानी कि ह्यूमिडिटी लेवल को मैनेज करे और सर्दियों के दिनों में आपको हीटिंग प्रोवाइड करे, तो दोस्तों इस कंडीशन में आपको अपने लिए एक ऑल टाइम वेदर एसी, जिसे कि हम hot and cold AC कहते हैं, वही परचेस करना चाहिए। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं top five best hot and cold air conditioner in India 2024 के बारे में, वो भी खरीदने से पहले की जरूरी इंपॉर्टेंट बातों और प्रॉज एंड कॉन्स के साथ में, जिससे कि आपको मदद मिलेगी अपने लिए एक बेस्ट बाइंग डिसीजन लेने में। अब हम hot and cold air conditioner की वर्किंग प्रोसेस और मैकेनिज्म के बारे में समझते हैं। तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि जो भी नॉर्मल air conditioner होते हैं, जब कभी भी आप उनमें कूल मोड पर air conditioner को रन करते हैं तो एसी के इंडोर यूनिट से हमें कूलिंग मिलती है, यानी कि कूल एयर देखने को मिलती है, और आउटडोर यूनिट से गर्म हवा यानी कि हॉट एयर पास होती है। सेम दोस्तों hot and cold AC में भी यही प्रोसेस रहेगी जब कभी भी आप एसी को कूल मोड पर रन करेंगे। लेकिन जब भी दोस्तों आप हॉट मोड यानी कि हीट मोड पर air conditioner को यूज़ करेंगे, तब दोस्तों ये पूरी प्रोसेस जो है वो रिवर्सिबल मोड में काम करेगी, क्योंकि hot and cold air conditioner में दोस्तों आपको रिवर्सिबल वॉल मिलता है जो कि दोस्तों हीटिंग और कूलिंग को प्रॉपर तरीके से मैनेज करता है। जब कभी भी आप hot and cold air conditioner को हीट मोड पर यूज़ करेंगे तो एसी के इंडोर यूनिट से आपको हॉट एयर मिलेगी और आउटडोर यूनिट से उस कंडीशन में जो है वो कूल एयर पास होगी। अब बात करते हैं कि आखिर आपको किस वेदर कंडीशन में अपने लिए hot and cold air conditioner को कंसिडर यानी कि परचेस करना चाहिए। सपोज दोस्तों अगर आप ऐसे इलाके से बिलोंग करते हैं जहां पर ठंड पड़ती है लेकिन बर्फ नहीं पड़ती, तो ऐसे में आप hot and cold AC अपने लिए परचेस कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप ऐसे इलाके से बिलोंग करते हैं जहां पर बहुत ज़्यादा बर्फ पड़ती है, तो ऐसे में आपको hot and cold air conditioner अपने लिए नहीं परचेस करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों hot and cold air conditioner का मैकेनिज्म ही यही है कि जब कभी भी आप हीट मोड पर air conditioner को रन करेंगे तो इंडोर यूनिट से जो है वो गर्म हवा पास होगी और आउटडोर यूनिट से ठंडी हवा। और आउटडोर यूनिट से अगर दोस्तों ठंडी हवा पास हो रही है और बाहर भी बर्फ पड़ रहा है, तो ऐसे में दोस्तों आपका एसी का आउटडोर यूनिट पूरी तरह से चौक हो सकता है। तो ऐसे में आपको रूम गर्म करने के लिए कौन सा अप्लायंसेस परचेस करना चाहिए? तो दोस्तों आपको एक रूम हीटर परचेस करना चाहिए। और बेस्ट रूम हीटर के ऊपर भी दोस्तों ऑलरेडी मैंने आपके लिए एक वीडियो बना हुआ है, उस वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उस वीडियो को देखकर आप अपने रूम के लिए एक बेस्ट रूम हीटर परचेस कर सकते हैं। इस वीडियो में दोस्तों जो हम आपको top five best hot and cold air conditioner बताएंगे, उनमें हमने डाइकिन, गोदरेज, लॉयड, पैनासोनिक और एलजी के 1.5 ton 3 star hot and cold air conditioner को कंसिडर किया है। और इन पांचों ही air conditioner में आपको आर बत्तीस रेफ्रिजरेंट गैस मिलेगी जो कि ग्रीन गैस है और कूलिंग के मामले में काफी एफिशिएंट है। वहीं कूलिंग कॉइल्स और कंडेंसर कॉइल्स की बात करें तो इन पांचों ही ब्रांड ने 100% कॉपर का यूज किया है। साथ ही दोस्तों कोरिजन से प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर आपको कोटिंग भी देखने को मिल जाती है।
कोटिंग का कलर आपको जो है वो brand to brand different different देखने को मिल सकता है। जैसे कि आपको एलजी में ब्लैक कलर का कोटिंग प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, जबकि पैनासोनिक, डाइकिन या अदर ब्रांड के अंदर आपको जो है वो ब्लू कलर का कोटिंग प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। वही बात करें दोस्तों वारंटी की, तो अच्छी बात यह है कि इन पांचों ही Air Conditioner पर आपको एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिलेगी, पाँच साल की पीसीबी और दस साल की कंप्रेसर पर। लॉयड के Air Conditioner पर दोस्तों जो भी मैं आपको प्रोडक्ट लिंक प्रोवाइड करूंगा, हो सकता है कि वहां पर पाँच साल की पीसीबी पर आपको वारंटी ना देखने को मिले, लेकिन दोस्तों हैवेल्स लॉयड की जो वेबसाइट है ऑफिशियल, वहां पर क्लियरली मेंशन है कि हर एक Air Conditioner पर जो है वो लॉयड की ओर से पाँच साल की पीसीबी पर भी वारंटी आपको देखने को मिलती है। इसके अलावा गोदरेज की एसी को छोड़कर इन चारों ही Air Conditioner में आपको स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन का फीचर मिल जाता है, जिसकी वोल्टेज रेंज अभी आप वीडियो की स्क्रीन पर चेकआउट कर सकते हैं। वोल्टेज रेंज का मतलब यह है कि दोस्तों अगर आपके एरिया में इसी बीच में पावर अप एंड डाउन होता है तो फिर आपको अलग से स्टेबलाइजर अपने एसी के साथ नहीं लगाना है। लेकिन दोस्तों एग्जैक्टली पावर कितना अप हो रहा है या डाउन हो रहा है आप इसका अंदाजा कभी भी नहीं लगा सकते। ऐसे में आपको एक इंडिविजुअल स्टेबलाइजर अपने एसी के साथ जरूर लगाना चाहिए, क्योंकि इंडिविजुअल स्टेबलाइजर के अंदर काफी सारे एसी सेफ्टी फीचर्स होता है जो कि पावर फ्लक्चुएशन से आपके एसी को प्रोटेक्ट करता है। और बेस्ट स्टेबलाइजर के ऊपर भी दोस्तों मैंने आपके लिए डिटेल में वीडियो बना हुआ है, उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उस वीडियो को देखकर आप अपने एसी के लिए एक बेस्ट स्टेबलाइजर परचेस कर सकते हैं। वहीं हॉट एंड कोल्ड ऑपरेशन की बात करूं तो दोस्तों डिटेल अभी आप वीडियो की स्क्रीन पर चेकआउट कर सकते हैं, जिसमें कुछ ब्रांड ये क्लेम कर रहा है कि minus ten degree, minus seven degree, minus four degree temperature में भी इनके एसी आपको प्रॉपर हीटिंग प्रोवाइड करेंगे। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इंडिया में बहुत से ऐसे इलाके हैं जहां पर इतना ज़्यादा टेम्परेचर ड्रॉप नहीं होता। कुछ ऐसे इलाके हैं जहां पर बहुत ज़्यादा बर्फ पड़ता है, तो वैसे तो दोस्तों मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि वहां पर hot and cold air conditioner वैसे भी इतने कामयाब नहीं है। तो इस कंडीशन में दोस्तों ये पांचों ही Air Conditioner आपको ठंड में भी बहुत अच्छी हीटिंग प्रोवाइड करेंगे। वहीं दोस्तों अगर मैं कूलिंग की बात करूँ, जिसमें डाइकिन ये क्लेम कर रहा है कि 54 डिग्री टेम्परेचर या जो अदर ब्रांड क्लेम कर रहा है कि 52 डिग्री टेम्परेचर में भी आपको इनके एसी से अच्छी कूलिंग देखने को मिलेगी। वैसे दोस्तों इंडिया में बहुत से ऐसे इलाके हैं जहां पर 54 या 52 डिग्री टेम्परेचर नहीं जाता है, केवल अगर हम कुछ इलाकों अगर छोड़ दे तो। लेकिन दोस्तों उन इलाकों में भी ये Air Conditioner बिल्कुल कामयाब है, क्योंकि Air Conditioner को जो है वो रूम के टेम्परेचर को कम करना होता है, ना कि बाहर के टेम्परेचर को। तो ऐसे में आपको इन पांचों ही Air Conditioner से प्रॉपर कूलिंग जरूर देखने को मिलेगी। Top five best hot and cold air conditioner in India 2024 में नंबर फाइव पर है डाइकिन का ये 1.5 ton 3 star hot and cold air conditioner, जिसमें आपको 5000 वाट की कूलिंग कैपेसिटी मिलती है। और अगर एक्चुअल टन के हिसाब से अगर हम इसे कैलकुलेट करें तो ये Air Conditioner आपको 1.42 टन का मिलेगा, जिससे कि आप अप टू 150 स्क्वायर फीट तक के एक प्रॉपर एयर सील्ड रूम में यूज कर सकते हैं। इस मॉडल में आपको 10.5 केजी का इंडोर यूनिट मिलेगा, जबकि आपको 29.5 केजी का यहाँ पर आउटडोर यूनिट मिलता है। वहीं आईसीआर वैल्यू इस मॉडल में आपको 4.39 की मिल जाती है और 20 स्टार रेटिंग पैरामीटर के हिसाब से ये Air Conditioner सालाना आठ इक्यासी यूनिट कंज्यूम करेगा। वहीं नॉइस लेवल की बात करें तो इस एसी में आपको 38 डेसिबल का यहाँ पर नॉइस लेवल देखने को मिल जाता है। डाइकिन के इस एसी में आपको स्विंग कंप्रेसर मिलता है और ये कंप्रेसर दोस्तों काफ़ी कम नॉइस करता है और कूलिंग के मामले में काफ़ी इफिशिएंट आपको अच्छी कूलिंग प्रोवाइड करता है। इस एसी के इंडोर यूनिट में दोस्तों आपको ट्रिपल डिस्प्ले मिलेगा, जहां पर आप पावर कंजप्शन का परसेंटेज चेक कर सकते हैं, रूम टेम्परेचर कितना है वो आप चेक कर सकते हैं और सपोज अगर एसी में कोई भी प्रॉब्लम है तो ऑटो एरर कोड भी दोस्तों ट्रिपल डिस्प्ले पर ही विजिबल होता है। इस एसी में दोस्तों इंडोर यूनिट की कूलिंग कॉइल्स को क्लीन करने के लिए आपको ड्यू क्लीन टेक्नोलॉजी का फीचर मिल जाता है। साथ ही दोस्तों आपको थ्री डी एयर फ्लो का फीचर यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिससे कि दोस्तों Air Conditioner का जो इंडोर यूनिट है वहां से तीन अलग अलग डायरेक्शन में दोस्तों एयर थ्रो होगी और उससे आपका रूम जो है वो जल्दी से ठंडा होगा। इस एसी में दोस्तों आपको एयर फिल्ट्रेशन में पीएम 2.5 फिल्टर मिल जाता है और ये फिल्टर दोस्तों हवा से वायरस बैक्टीरिया को प्रॉपर तरीके से क्लीन करता है और आपको बहुत ही हेल्दी और अच्छी एयर यहाँ पर प्रोवाइड करता है। वहीं दोस्तों प्राइस की बात करें तो इस एसी को फिलहाल आप परचेस कर सकते हैं तिरालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में, जिसकी बेस्ट बाइंग लिंक दी है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब बात करते हैं डाइकिन के इस एसी के प्रॉज एंड कॉन्स की। दोस्तों काफ़ी सारे फायदे हैं। आपको इस एसी में स्विंग कंप्रेसर मिल जाता है जो कि काफ़ी कामयाब है। पीएम 2.5 फिल्टर आपको इस एसी से देखने को मिल जाएगा और ये एसी दोस्तों आपको काफ़ी प्रीमियम और बढ़िया कूलिंग यहाँ पर प्रोवाइड करता है। लेकिन कमी भी आपको देखने को मिलेगी, वो ये है कि दोस्तों कूलिंग कैपेसिटी इस एसी की केवल आपको पाँच हज़ार वाट ही मिलती है, इसलिए इस एसी का जो कवरेज एरिया है वो केवल up to 150 square foot तक ही है। लेकिन अगर आपका जो रूम है वो अप टू 150 स्क्वायर फुट तक का ही है तो ऐसे में ये एसी आपके लिए एक अच्छी चॉइस बन जाता है। Top 5 best hot and cold AC in India 2024 में नंबर 4 पर है लॉयड की ओर से आने वाला ये 1.5 ton 3 star hot and cold air conditioner, जिसमें आपको 5250 वाट की कूलिंग कैपेसिटी मिलेगी और एक्चुअल टन के हिसाब से ये एसी आपको 1.49 टन का देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप अप टू 180 स्क्वायर फुट तक के एक प्रॉपर एयर सील्ड रूम में यूज कर सकते हैं। इस एसी में आपको 11 केजी का इंडोर यूनिट मिलेगा और 29.5 केजी का आपको आउटडोर यूनिट मिल जाता है। वहीं आईसर वैल्यू आपको 3.90 की मिलेगी और 20 स्टार रेटिंग पैरामीटर के हिसाब से ये एसी सालाना एक हज़ार तिरालीस यूनिट कंज्यूम करेगा। वहीं नॉइस लेवल की बात करें तो इस एसी में आपको 40 डेसिबल का यहाँ पर नॉइस लेवल देखने को मिल जाता है। लॉयड के इस एसी में आपको रोटरी कंप्रेसर मिलता है जो कि आपको बहुत ही इफिशिएंट कूलिंग प्रोवाइड करता है। वहीं दोस्तों आपको 5 in 1 convertible cooling modes भी मिलेंगे। दोस्तों ये जो मोड्स मिल रहे हैं जिसमें आप एसी को अलग अलग कैपेसिटी में यूज़ कर सकते हैं वो कूल मोड के लिए है, यानी कि आप हॉट मोड पर कन्वर्टेबल कूलिंग मोड्स को यूज़ नहीं कर सकते। वहीं इस एसी में आपको लो गैस डिटेक्शन का फीचर मिलेगा। सपोज अगर आपकी एसी में गैस रिलेटेड कोई भी इशू है तो E5 का जो एरर है वो एसी के इंडोर यूनिट पर फ्लैश होगा। वहीं इस एसी में दोस्तों फिल्टर क्लीन इंडिकेशन का फीचर भी मिल जाता है। सपोज अगर आपकी एसी के जो फिल्टर है वो गंदे हो गए हैं और आपको उन्हें क्लीन करना है तो भी एसी दोस्तों इंडोर यूनिट के डिस्प्ले पर सीएल का एरर शो करेगा।
इस एसी में दोस्तों आपको फोर वे एयर स्विंग का फीचर मिल जाता है, यानी कि जो एयर का फ्लो होगा वो left and right and up and down चारों दिशाओं में होगा, जिससे कि आपका जो रूम है वो फास्ट कूल होगा। इस एसी में दोस्तों आपको इंस्टॉलेशन चेक का फीचर भी मिल जाता है। इंस्टॉलेशन चेक के ऊपर दोस्तों ऑलरेडी मैंने आपके लिए डिटेल में वीडियो बना हुआ है, वो वीडियो आप जरूर देखिए, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहीं दोस्तों फिल्ट्रेशन की बात करें तो इस एसी में आपको एंटी वायरल फिल्टर और पी एम 2.5 फिल्टर मिल जाता है। और दोस्तों ये जो फिल्टर है वो हवा से वायरस बैक्टीरिया को प्रॉपर तरीके से क्लीन करता है और आपको एसी से हेल्दी और फ्रेश एयर प्रोवाइड करता है। वहीं दोस्तों प्राइस की बात करें तो ये एसी जो है वो प्राइस में काफ़ी सस्ता आपको देखने को मिल जाएगा। फिलहाल इसकी जो करंट प्राइस है वो है सैंतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, जिसकी बेस्ट बाइंग लिंक दी है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब बात करते हैं इस एसी के प्रॉस एंड कॉन्स की। दोस्तों प्रॉस काफ़ी सारे हैं। इस एसी में आपको रोटरी कंप्रेसर मिल रहा है, एयर फिल्ट्रेशन काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहा है। वहीं दोस्तों लॉयड का आपको इंस्टॉलेशन चेक फीचर मिल जाता है और ये एसी दोस्तों बजट फ्रेंडली भी है, यानी कि काफ़ी सस्ता आपको मिल जाता है। वहीं कॉन्स यानी कि कमी की अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों ये एसी नॉइज़ लेवल थोड़ा सा ज़्यादा करेगा, यानी कि एवरेज आपको इस एसी में नॉइज़ लेवल देखने को मिल जाता है। वहीं दोस्तों एक और कमी है, अगर आप रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं तो हो सकता है कि काफ़ी सारे ऐसे रूरल एरिया हैं या ऐसे पिन कोड्स हैं वहाँ पर इनकी जो सर्विस है वो उतनी ज़्यादा अच्छी आपको देखने को नहीं मिलती। लेकिन अगर आप मेट्रो सिटी से बिलोंग करते हैं या फिर जहाँ पर हैवेल्स लॉयड की सर्विस काफ़ी अच्छी है तो वहाँ पर इस एसी को आप बिल्कुल अपने लिए कंसिडर कर सकते हैं। Top five best hot and cold AC in India 2024 में नंबर थ्री पर है गोदरेज की ओर से आने वाला ये 1.5 ton 3 star hot and cold air conditioner, जिसमें आपको 5200 वॉट की कूलिंग कैपेसिटी मिलेगी और एक्चुअल टन के हिसाब से ये एसी आपको 1.4 टन का मिल जाएगा, जिससे कि आप अप टू 170 स्क्वायर फुट तक के एक प्रॉपर एयर सील्ड रूम में यूज कर सकते हैं। इस एसी में आपको 11 केजी का इंडोर यूनिट मिलता है और 30.5 केजी का आपको आउटडोर यूनिट मिलता है, जबकि आईसीआर वैल्यू इस एसी में आपको 4.20 की मिल जाएगी और 20 स्टार रेटिंग पैरामीटर के हिसाब से ये एसी सालाना नौ सौ उनसाठ यूनिट कंज्यूम करेगा। इस एसी में आपको 44 डेसिबल का यहाँ पर नॉइज लेवल मिल जाता है। गोदरेज के इस एसी में आपको ट्विन रोटरी कंप्रेसर मिलता है, जो कि पावर सेविंग के साथ साथ आपको बहुत अच्छी कूलिंग प्रोवाइड करता है। वहीं दोस्तों इंडोर यूनिट की कूलिंग कॉइल्स को क्लीन करने के लिए आपको यहाँ पर सेल्फ क्लीनिंग टेक्नोलॉजी का फीचर मिल जाएगा। साथ ही आपको मेटल गार्ड पीसीबी यहाँ पर देखने को मिलेगी, यानी कि पीसीबी के ऊपर एक कोटिंग प्रोटेक्शन गोदरेज की ओर से आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही एयर फिल्ट्रेशन की बात करें तो इस एसी में आपको एंटी वायरल फिल्टर यहाँ पर देखने को मिलेगा। और इस एसी के प्राइस की अगर मैं बात करूं तो फिलहाल आप परचेस कर सकते हैं इसे इकतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में, जिसकी बेस्ट बाइंग लिंक मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इस Air Conditioner के प्रॉज एंड कॉन्स की बात करें तो दोस्तों इस एसी में आपको ट्विन रोटरी कंप्रेसर मिल जाता है और ये इंडियन ब्रांड का Air Conditioner है, जो कि आपको कूलिंग कैपेसिटी भी काफ़ी बढ़िया यहाँ पर प्रोवाइड करता है। वहीं कॉन्स यानी कि कमी की अगर मैं बात करूं तो नॉइज़ लेवल इस एसी में आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। वहीं दोस्तों रूरल एरिया में गोदरेज की जो आफ्टर सेल सर्विसेज है वो आपको उतनी अच्छी देखने को नहीं मिलती। अगर आपको नॉइज़ लेवल से फ़र्क इतना ज़्यादा नहीं पड़ता है और आप मेट्रो सिटी से बिलोंग करते हैं तो इस एसी को बिल्कुल आप अपने लिए कंसिडर कर सकते हैं। Top five best hot and cold AC in India 2024 में नंबर टू पर है पैनासोनिक की ओर से आने वाला ये 1.5 ton three star hot and cold air conditioner, जिसमें आपको 5150 वॉट की कूलिंग कैपेसिटी मिलती है और एक्चुअल टन के हिसाब से ये एसी आपको 1.46 टन का मिलेगा, जिससे कि आप अप टू 170 स्क्वायर फुट तक के एक प्रॉपर एयर सील्ड रूम में यूज कर सकते हैं। इस मॉडल में आपको 12 केजी का इंडोर यूनिट और 29.5 केजी का आउटडोर यूनिट मिलेगा और आईसीआर वैल्यू इस मॉडल में आपको 4.10 की मिल जाती है और 20 स्टार रेटिंग पैरामीटर के हिसाब से ये Air Conditioners सालाना नौ सौ बहत्तर यूनिट कंज्यूम करेगा और नॉइस लेवल इस मॉडल में आपको 39 डेसिबल का मिल जाता है। पैनासोनिक का ये air conditioner twin rotary auto convertible compressor के साथ आता है, जो कि पावर सेविंग के साथ साथ आपको बहुत अच्छी यूनिफॉर्म कूलिंग प्रोवाइड करता है। दोस्तों ये Air Conditioners एक वाईफाई इनेबल Air Conditioners है, जिसमें आप गूगल अलेक्सा को यूज़ कर सकते हैं, साथ ही पूरा कंट्रोल आप अपने मोबाइल पर इस एसी का ले सकते हैं। इसके लिए आपको पैनासोनिक की मिराई ऐप को अपने मोबाइल पर इंस्टॉल करना होगा। दोस्तों मिराई ऐप में काफ़ी सारे फीचर हैं जिन्हें कि आप बहुत ही स्मूथली यहाँ पर यूज़ कर पाएंगे। वहीं दोस्तों इस एसी के अंदर आपको जो है वो लो गेज डिटेक्शन का फीचर मिल जाता है। साथ ही दोस्तों आपको seven in one convertible cooling modes इस एसी में मिलेंगे, जिसमें अलग-अलग कैपेसिटी में Air Conditioners से आप कूलिंग ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एयर फिल्ट्रेशन में आपको P M zero point one filter मिलेगा और ये फिल्टर दोस्तों हवा से वायरस बैक्टीरिया को प्रॉपर तरीके से इनएक्टिव करता है और एसी से आपको हेल्दी और फ्रेश एयर प्रोवाइड करता है। इस एसी की प्राइस की अगर मैं बात करूं तो फिलहाल आप इसे परचेस कर सकते हैं इकतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में, जिसकी बेस्ट बाइंग लिंक मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब बात करते हैं पैनासोनिक के इस एसी के प्रॉज एंड कॉन्स की। तो दोस्तों इस एसी में काफ़ी सारे फायदे यानी कि प्रॉज आपको देखने को मिलेंगे, जिससे कि आपको ट्विन रोटरी कंप्रेसर मिल जाता है, ये एसी आपको वाईफाई इनेबल देखने को मिलेगा और इस एसी में आपको P M zero point one filter मिल जाता है, साथ ही आपको seven in one convertible cooling modes भी मिलता है। वहीं कॉन्स यानी की कमी की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों कुछ ऐसे पिन कोड्स हैं खासकर गांव वाले इलाके जहां पर पैनासोनिक की जो आफ्टर सेल सर्विसेज है वो उतनी ज़्यादा अच्छी आपको देखने को नहीं मिलती, लेकिन अगर आप ऐसे एरिया से बिलोंग ही नहीं करता है तो उस कंडीशन में पैनासोनिक का ये एसी आपके लिए बहुत ही अच्छी बेस्ट चॉइस बन जाता है। Top five best hot and cold air conditioner in India 2024 में नंबर वन पर है एलजी का ये 1.5 ton three star hot and cold air conditioner, जिसमें आपको बावन सौ वॉट की कूलिंग कैपेसिटी मिलेगी और एक्चुअल टन के हिसाब से ये एसी आपको 1.4 टन का मिल जाता है, जिससे कि आप अप टू 180 स्क्वायर फीट तक के एरिया में यूज कर सकते हैं। इस एसी में दोस्तों आपको 11 केजी का इंडोर यूनिट जबकि आपको आउटडोर यूनिट यहाँ पर 32 केजी का मिलेगा, जिस कारण की वजह से दोस्तों इसका कवरेज एरिया आपको 180 स्क्वायर फुट तक मिलता है। इस एसी में आपको 3.96 की यहाँ पर आईसीआर वैल्यू मिल जाएगी। वही दोस्तों 31 डेसिबल का यहाँ पर आपको लेस नॉइस ऑपरेशन देखने को मिलेगा। और वैसे भी दोस्तों जो एलजी के एसी होता है वो लो नॉइस ऑपरेशन के लिए जाने जाते हैं। एलजी का ये air conditioner dual inverter compressor के साथ आता है, जो कि पावर सेविंग के साथ साथ आपको बहुत अच्छी यूनिफॉर्म कूलिंग प्रोवाइड करता है। इस एसी में आपको five in one convertible cooling modes मिलता है, जिसमें अलग अलग कैपेसिटी में आप Air Conditioners से कूलिंग ले सकते हैं। साथ ही आपको लो गेज डिटेक्शन का फीचर भी इस एसी में मिलता है। सपोज अगर एसी में गेज रिलेटेड कोई भी इशू है तो सी एच थर्टी एट का जो एरर है वो एसी के इंडोर यूनिट पर विजिबल होता है। वहीं दोस्तों आपको फोर वे एयर स्विंग का फीचर भी इस एसी में मिलेगा, साथ ही आपको इंडोर यूनिट की कूलिंग कॉइल्स को क्लीन करने के लिए ऑटो क्लीन का फीचर भी मिल जाता है। इसके अलावा आपको स्मार्ट डायग्नोसिस का फीचर भी इस एसी में देखने को मिलता है। सपोज अगर आपको लग रहा है कि आपके एसी में कोई भी प्रॉब्लम है तो एसी के रिमोट में आपको एक स्मार्ट डायग्नोसिस का बटन देखने को मिलेगा। उसे अगर आप पाँच सेकंड के लिए प्रेस करेंगे तो एसी एक प्रोग्राम रन करेगा जिसमें ये चेक करेगा कि एसी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अगर कोई प्रॉब्लम है तो ऑटो एरर कोड दोस्तों एसी के डिस्प्ले पर विजिबल हो जाएगा। वहीं दोस्तों एयर फिल्ट्रेशन की मैं बात करूं तो इस एसी में आपको H D filter with anti virus protection यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और दोस्तों ये फिल्टर Air Conditioner से आपको साफ और यहाँ पर हेल्दी एयर प्रोवाइड करता है। वहीं दोस्तों प्राइस की बात करें तो फिलहाल आप इस एसी को परचेस कर पाएंगे पैंतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में, जिसकी बेस्ट बाइंग लिंक मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब बात करते हैं एलजी के इस एसी के प्रॉज एंड कॉन्स की। तो दोस्तों काफ़ी सारे प्रॉज यानी कि फायदे आपको इस एसी में देखने को मिलेंगे। इस एसी में आपको डुअल इन्वर्टर कंप्रेसर मिल जाता है। वहीं दोस्तों आपको five in one convertible cooling modes मिल जाते हैं और लेस नॉइस ऑपरेशन आपको इस एसी का देखने को मिलता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों आफ्टर सेल सर्विसेज एलजी की आपको काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है। वहीं कॉन्स यानी कि अगर कमी की अगर मैं बात करूं तो कमी केवल इतनी है कि प्राइस में थोड़ा सा आपको ये महंगा देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आपको बजट का कोई इश्यू ही नहीं है तो ऐसे में एलजी का ये Air Conditioner आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया चॉइस है। दोस्तों बहुत ही मेहनत और रिसर्च करके आपके लिए एक वीडियो बनाता है ताकि आपको मदद हो अपने लिए एक बेस्ट प्रोडक्ट को चूज करने में। ऐसे में दोस्तों अगर आप कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन परचेस करना चाहते हैं तो हमारे द्वारा दी गई एफिलिएट लिंक से ही परचेस करें। आपको वहां पर बैंक के क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के ऊपर ऑफर्स देखने को मिलेंगे। और अगर आप हमारी एफिलिएट लिंक से अगर परचेस करते हैं तो दोस्तों आपकी प्राइस में से कुछ भी कम नहीं किया जाएगा, लेकिन दोस्तों आप इनडायरेक्टली हमारे चैनल के काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियली हेल्प कर देंगे। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारे द्वारा दी गई एफिलिएट लिंक से ही परचेस करें। तो दोस्तों ये रही complete details top five best hot and cold air conditioner in India 2024 के बारे में। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखने के बाद अब आप अपने लिए एक best hot and cold air conditioner जरूर परचेस कर पाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं आपके सवालों का रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।